नमस्कार, मैं सुचित्रा सिंह, प्राध्यापक वाणिज्य। आज Sajhedari ka Punargathan की श्रृंखला के अंतर्गत साझेदार की सेवानिवृत्ति या मृत्यु होने पर पूंजी का समायोजन किस तरह से किया जाएगा, इस पर चर्चा करेंगे। साझेदारों की पूंजी का समायोजन यानी जो साझेदार सेवानिवृत्त हो रहा है या किसी साझेदार की मृत्यु हो जाती है, उसके बाद जो शेष साझेदार हैं वो अपनी पूंजी को समायोजित करते हैं। क्योंकि लाभ विभाजन अनुपात में परिवर्तन हो रहा है, इसलिए वो पूंजी का समायोजन कर रहे हैं। पहली परिस्थिति में जब नई फर्म की कुल पूंजी नहीं दी गई है, यानी उनके बीच में नई फर्म की कुल पूंजी की कोई सहमति नहीं हुई है, इस स्थिति में जो शेष साझेदार हैं उनके पूंजी खाते का जो शेष है उसका योग किया जाएगा और वही योग नए फर्म की कुल पूंजी होगी। फर्म की कुल पूंजी को उसकी गणना नए लाभ विभाजन अनुपात में की जाएगी और ऐसा करने से इसके अनुसार जो भी आधिक्य या कमी होगी वो साझेदार द्वारा रोकड़ निकालकर या रोकड़ लाकर की जाएगी। दूसरी परिस्थिति में जब नई फर्म की पूंजी का निर्धारण साझेदारों द्वारा पहले से ही निर्धारित कर लिया जाता है, यानी जो शेष साझेदार हैं वो इस बात का निर्धारण कर लेते हैं कि साझेदार की निवृत्ति के बाद हमारी जो नई पूंजी होगी वो क्या होगी, उसका निर्धारण वो पहले से कर लेते हैं। ऐसी स्थिति में जो शेष साझेदार हैं उनकी पूंजी की गणना नए लाभ विभाजन अनुपात में की जाएगी और इसके अनुसार यदि कोई आधिक्य या कमी होगी तो वो साझेदार द्वारा रोकड़ निकाल कर या रोकड़ लाकर की जाएगी। तीसरे केस में, तीसरी स्थिति में जब एक से, साझेदार सेवानिवृत्त हो रहा है और उसकी जो देय राशि है वो विद्यमान साझेदारों के पूंजी खाते के नए लाभ विभाजन अनुपात के रूप में समायोजित करने पर विद्यमान साझेदार द्वारा दी जाती है। यहाँ ये समझाना ज़रूरी है कि जब साझेदार सेवानिवृत्त हो रहा है तो उसकी जो देय राशि है उसका भुगतान फर्म के रोकड़ से ना करके जो विद्यमान साझेदार हैं उनसे रोकड़ मंगवाया जाता है भुगतान करने के लिए। अब जो वर्तमान साझेदार हैं वो रोकड़ लाने के लिए तैयार हैं, लेकिन किस अनुपात में लाएं, तो यहाँ ये निर्धारित किया जाता है कि ये जानकर कि जो वो रोकड़ लाएँगे और रोकड़ लाने के बाद जो उनका पूंजी खाता होगा वो नए लाभ विभाजन अनुपात में होगा।
चौथी परिस्थिति में जब सेवानिवृत्त साझेदार की देय राशि वर्तमान या विद्यमान साझेदार लेकर आएँगे और अपने पूंजी खाते का समायोजन नए लाभ विभाजन अनुपात में करेंगे, इसके साथ साथ तुलन पत्रिका में कुछ रोकड़ का शेष दिया हुआ है, वो उसे एक निर्धारित राशि या एक निश्चित राशि में कायम करना चाहेंगे या बनाए रखना चाहेंगे। यानी कि चौथी परिस्थिति तीसरी परिस्थिति का थोड़ा विस्तार है। पांचवी परिस्थिति में जब नई फर्म की कुल पूंजी जो सेवानिवृत्ति से पहले तुलन पत्र में दर्शाई गई थी वो उसे ही नई फर्म की पूंजी मानेंगे, तो उस परिस्थिति में कौन साझेदार अपने लाभ विभाजन अनुपात की गणना करने के पश्चात जो आधिक्य या कमी होगी उसे रोकड़ लाकर या निकाल कर किया जाएगा। इसका मतलब जो पांचवी परिस्थिति है वो किसी तरीके से हमारी दूसरी परिस्थिति के समान है, जहां हम बोल रहे हैं कि निर्धारित राशि पहले से दी गई है, यानी कि पूंजी का निर्धारण उन्होंने पहले से कर लिया, तो पांचवी स्थिति में भी उन्होंने पूंजी का निर्धारण कर लिया कि जितनी राशि, जितना पूंजी हमारी कुल पूंजी सेवानिवृत्त साझेदार के पहले थी फर्म की कुल पूंजी, उतनी ही कुल पूंजी उसके सेवानिवृत्ति के बाद आकी जाएगी। तो इन सभी परिस्थितियों की हम एक बार विचार करेंगे, एक बार फिर से चर्चा करेंगे एक प्रश्न के ज़रिए। और प्रश्न है, ए, बी और सी फर्म के साझेदार हैं, उनका लाभ का विभाजन दो अनुपात दो अनुपात एक में वो करते हैं। पुनर्मूल्यांकन, ख्याति या संचित लाभ, इन सबसे संबंधित समायोजनों के करने के पश्चात ए, बी और सी के पूंजी खाते में जो शेष है जमा पक्ष की तरफ वो है ए का एक लाख साठ हज़ार, बी का एक लाख बीस हज़ार तथा सी का अस्सी हज़ार। अब बी के सेवानिवृत्त होने पर शेष साझेदारों की पूंजी किस तरह से समायोजित की जाएगी, उसकी परिस्थितियां निम्न दी गई हैं। हम वहां पर निम्न स्थितियों में पूंजी की गणना करेंगे और कौन साझेदार कितना रोकड़ लाएगा या निकालेगा, इससे संबंधित हम प्रविष्टि करेंगे। तो आइए जानें, आपको बोर्ड पर नज़र आ रहा है मैंने साझेदारों का पूंजी खाता बना लिया है। साझेदारों का पूंजी खाता बनाते हुए जो भी उसके समायोजन करने थे पुनर्मूल्यांकन से या ख्याति से, ख्याति मिलेगी यहाँ और इस ख्याति की क्षतिपूर्ति की जाएगी शेष साझेदारों के खाते से। पुनर्मूल्यांकन से जो भी पुनर्मूल्यांकन से जो भी लाभ या हानि होगा उसको भी हमने डाल दिया। यहाँ मैंने मदें लिखी हुई हैं, सिर्फ राशि नहीं डाली है। ऐसा करने के बाद सबसे पहले जो साझेदार सेवानिवृत्त हो रहा है मैंने उसे यहाँ पर चिन्हित कर लिया।
अब सेवानिवृत्ति के बाद ए का शेष एक लाख साठ हज़ार है, सी का शेष अस्सी हज़ार है और बी जो साझेदार सेवानिवृत्त हो रहा है उसका शेष एक लाख बीस हज़ार है। हमारे पास दो परिस्थितियाँ हैं, हम दो तरह से भुगतान कर सकते हैं। या तो हम उसका तुरंत भुगतान कर दें, तुरंत भुगतान करने पर हम यहाँ लिख देंगे रोकड़, तो इसका भुगतान हो जाएगा। और अगर हम भुगतान नहीं कर पाते हैं तो हम उसकी राशि उसके ऋण खाते में हस्तांतरित कर देंगे और इस ऋण खाते को हम तुलन पत्रिका में दायित्व पक्ष की ओर तब तक दिखाते रहेंगे जब तक इसका पूरा भुगतान नहीं हो जाता। अब जो ये शेष है ये मैं अगले भाग में ले गई हूँ। अब यानी यहाँ बी का शेष नहीं लिखा जाएगा, ए का शेष एक लाख साठ हज़ार, सी का शेष अस्सी हज़ार। पहली परिस्थिति दी हुई है जब नई फर्म की कुल पूंजी शेष साझेदारों के नए लाभ विभाजन अनुपात में होगी। यहाँ पर ये हमारे नई फर्म के अब साझेदार हो गए, शेष साझेदार। इनकी पूंजी अगर हम देखें तो एक लाख अस्सी हज़ार, एक लाख साठ हज़ार और अस्सी हज़ार है। तो यहाँ हम फर्म की कुल पूंजी निकालें, पूंजी कहीं बाहर से आएगी नहीं, अब उसी का समायोजन किया जाएगा। तो जो ए की पूंजी है एक लाख साठ हज़ार और बी की पूंजी अस्सी हज़ार, कुल पूंजी हो गई दो लाख चालीस हज़ार। इसे हम नए लाभ विभाजन अनुपात में करेंगे और हमारा लाभ विभाजन अनुपात प्रश्न के अनुसार तीन अनुपात दो था। ए बी और सी में बी जा रहा है तो इसके अनुपात को छोड़ दें तो अब आपका नया अनुपात हो जाएगा तीन अनुपात एक, यानी दो लाख चालीस हज़ार को अगर आप तीन अनुपात एक में गणना करते हैं तो आता है एक लाख अस्सी हज़ार और साठ हज़ार। ये जो नया कुल पूंजी का भाग है वो हम यहाँ दिखाएंगे एक लाख अस्सी हज़ार और साठ हज़ार, यानी एक ही पहले फर्म की पुरानी पूंजी है एक लाख साठ हज़ार, अब नई पूंजी हो जाएगी एक लाख बीस हज़ार, तो ये बीस हज़ार और लेकर आएंगे रोकड़। और सी की पहले पुरानी पूंजी है अस्सी हज़ार और नई पूंजी है साठ हज़ार, यानी ये फर्म से रोकड़ निकाल लेंगे बीस हज़ार। इस परिस्थिति में एक साझेदार द्वारा लाया गया रोकड़ दूसरे साझेदार द्वारा निकाले गए रोकड़ के समान होगा। दूसरी स्थिति में नए फर्म की कुल निर्धारित पूंजी तीन लाख रुपए दी गई है। अब इस तीन लाख को जो फर्म की नई पूंजी है इसे नए लाभ विभाजन अनुपात में इसकी गणना करेंगे तो नया लाभ विभाजन अनुपात हमें पहले से ही मालूम है तीन अनुपात एक है। तीन लाख को तीन अनुपात एक में करेंगे तो हमारी राशि आती है दो लाख पच्चीस हज़ार और पिचहत्तर हज़ार, यानी ये नई पूंजी हो गई। नई पूंजी ए की दो लाख पच्चीस हज़ार और पिचहत्तर हज़ार। ए की पुरानी पूंजी थी एक लाख साठ हज़ार और नई हो गई दो लाख पच्चीस हज़ार, यानी ये शेष लाएँगे पैंसठ हज़ार। सी की पुरानी पूंजी थी अस्सी हज़ार और नई पूंजी जो निर्धारित की गई है वो पिचहत्तर हज़ार, यानी वो पाँच हज़ार का शेष निकाल लेंगे। पुरानी पूंजी ज़्यादा है, नई पूंजी कम है, तो वो पाँच हज़ार का शेष निकाल लेंगे। और यहाँ पर हम प्रविष्टि करेंगे, क्योंकि ये पूंजी ला रहे हैं इसलिए रोकड़ खाता नाम ए के पूंजी खाते से, और ये निकाल रहे हैं तो सी का पूंजी खाता नाम रोकड़ खाते से। तीसरी परिस्थिति में जब सेवानिवृत्त साझेदार को उसकी देय राशि का भुगतान करना है और वो राशि शेष साझेदार लेकर आएंगे, किस अनुपात में लेकर आएंगे ये जानने के लिए हमें उनके जो पूंजी का निर्धारण है वो नए लाभ विभाजन अनुपात में करना होगा। यानी कुल पूंजी निकालने के लिए ए की पूंजी जो पहले से ही फर्म में लगी हुई है एक लाख साठ हज़ार, बी सी की पूंजी जो फर्म में लगी हुई है अस्सी हज़ार, और बी को देने के लिए बी को देने के लिए जो राशि है वो भी ये दोनों साझेदार लेकर आएंगे तो वो उनकी अतिरिक्त पूंजी बन जाएगी। इसका मतलब ये पूंजी उनकी व्यवसाय में पहले ही लगी हुई है और ये अतिरिक्त पूंजी, तो अब फर्म की कुल पूंजी हो जाएगी तीन लाख साठ हज़ार और इस तीन लाख साठ हज़ार को वो नए अनुपात में विभाजित करेंगे तीन अनुपात एक में। तो तीन अनुपात एक में विभाजित करने पर हमारा आ गया दो लाख सत्तर हज़ार और नब्बे हज़ार, यानी ये उनका नया लाभ विभाजन अनुपात के अनुसार पूंजी बनी। अब क्योंकि ये साझेदार सेवानिवृत्त हो रहा है तो उसे तो एक लाख बीस हज़ार देना पड़ेगा और उसको देने के लिए कौन-कौन कितना रोकड़ लाएगा ये जानने के लिए एक ही पुरानी पूंजी थी एक लाख साठ हज़ार और नई पूंजी हो गई दो लाख सत्तर हज़ार। सी की पुरानी पूंजी थी अस्सी हज़ार और नई पूंजी हो गई नब्बे हज़ार। तो देखें ए दोनों राशियों का अगर हम मिलान करें तो ए एक लाख दस हज़ार की पूंजी लेकर आएंगे और सी के अगर दोनों पूंजी का हम मिलान करें तो सी दस हज़ार की पूंजी लेकर आएंगे। साझेदारों द्वारा लाई गई पूंजी बराबर होगी सेवानिवृत्त साझेदार को भुगतान करने की राशि के।
अब हम बात करेंगे चौथे परिस्थिति की। यहाँ पर जो चौथी परिस्थिति है वो तीसरी परिस्थिति का ही एक विस्तार है। सेवानिवृत्त साझेदार को जो देय राशि है वो शेष साझेदार अनुपातिक रूप से लेकर आएंगे और वो अनुपात निकालने के लिए पहले उनकी पूंजी का निर्धारण नए लाभ विभाजन अनुपात में तुलन पत्रिका से नए लाभ विभाजन अनुपात में करेंगे और साथ ही यहाँ पर जो विस्तार है परिस्थिति का तीसरी परिस्थिति के तुलना में कि तुलन पत्रिका में पहले से ही रोकड़ की राशि तीस हज़ार रुपये है और शेष साझेदार उसे दस हज़ार रुपये बनाए रखना चाहते हैं, यानी कि सेवानिवृत्त साझेदार के राशि का भुगतान करने के लिए बीस हज़ार रुपये हम फर्म के रोकड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस परिस्थिति में हम जब कुल पूंजी निकालेंगे तो ए की पूंजी, बी की पूंजी और सी की पूंजी, ये तो रहेगी तीन लाख साठ हज़ार, क्यों? तीसरे का ही ये विस्तार है। अब यहाँ पर आपके पास रोकड़ जो आपके तुलन पत्रिका में दिया है आप उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं, यानी तीस हज़ार दिया हुआ है और दस हज़ार आपको बनाए रखना है तो बीस हज़ार का रोकड़ आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी अब आपको तीन लाख चालीस हज़ार की कुल पूंजी चाहिए। उसका अगर हम देखें तीन अनुपात एक निकालें तो गणना आती है दो लाख पचपन हज़ार और पिचासी हज़ार। अब वो राशि हम यहाँ डाल देंगे। बी को तो वह एक लाख बीस हज़ार देना ही है। अब इसका मतलब यहाँ पर आपके पास ए की जो पूंजी हो जाएगी वो हो जाएगी दो लाख पचपन हज़ार और इसकी हो जाएगी पिचासी हज़ार। अब ज़रा गणना करें कितना लेकर आएंगे, एक लाख साठ हज़ार और दो लाख पचपन हज़ार में अंतर अगर हम निकालें तो कितना आया, नाइन्टी फाइव, पचानवे हज़ार। और अस्सी हज़ार और पिचासी हज़ार की गणना करें तो ये आया पाँच हज़ार। यानी ए लेकर आएंगे पचानवे हज़ार और सी लेकर आएंगे पाँच हज़ार, कुल हो गया एक लाख बीस हज़ार। पहले से ही हम रोकड़ का इस्तेमाल तुलन पत्रिका से कर सकते हैं, तो हमें एक लाख बीस हज़ार का भुगतान करना है बी को, हमारे पास अब राशि उपलब्ध है। पांचवी परिस्थिति जो मैंने आपसे चर्चा की थी वो बिल्कुल दूसरी परिस्थिति के समान होगी। मैं आपको एक बार स्क्रीन पर दिखाती हूँ कि पांचवी परिस्थिति जब नई फर्म की कुल पूंजी जो सेवानिवृत्ति से पहले पूंजी थी तुलन पत्रिका में उसी के समान होगी। तो उस केस में हमारे पास पूंजी का निर्धारण हो गया, यानी जो पूंजी सेवानिवृत्ति से पहले थी वही अब आपके सेवानिवृत्ति के बाद होगी। पूंजी का निर्धारण हो गया, जिसे नए पूंजी लाभ में गणना करेंगे और आधिक्य और कमी को साझेदारों द्वारा लाया या निकाला जाएगा। तो आशा करती हूँ कि आपको सेवानिवृत्ति के समय किए गए पूंजी का समायोजन किस तरह से किया समझ आया होगा, आपको इसका लाभ मिलेगा, अभ्यास करेंगे। धन्यवाद।